स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग btsc je के रिगार्डिंग लेटेस्ट अपडेट जानेंगे। जैसे कि आप सबकी जो b.tech वाले केस का इंतज़ार है कि कब से इसके रिगार्डिंग अपडेट्स आएंगे। जैसे कि 14 मार्च की जो उनकी सुनवाई हुई थी, लास्ट एक्शन डेट की यदि हम बात करें तो 14 मार्च थी, लेकिन उसको एडजर्न करके 23 मार्च किया गया है। तो 23 मार्च को इसको फाइनली सुनवाई होने वाली है, जो कि इसके नए नियमावली के संशोधन के लेकर भी अपडेट आए थे, तो उसके रिगार्डिंग भी हमने सारी जानकारी आपको दी थी। तो केस के रिगार्डिंग भी सारे अपडेट हम लोग जानते हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं पटना हाईकोर्ट का ऑफिशियली वेबसाइट पर और वहाँ से जानते हैं क्या कुछ आप लोगों के केस के रिगार्डिंग अपडेट है। जैसे कि b.tech अलाउंस को लेकर सबको इंतज़ार है, चाहे b.tech वाले छात्र हो चाहे डिप्लोमा वाले छात्र हो, सबको इसको लेकर इंतज़ार है कि कब इसके रिगार्डिंग फाइनली सुनवाई हम लोगों को देखने को मिलेंगे। तो चलिए हम लोग पटना हाईकोर्ट का ऑफिशियली वेबसाइट से सारे अपडेट जान लेते हैं। तो जैसे कि हम आ चुके हैं पटना हाईकोर्ट के ऑफिशियली वेबसाइट पर और इसके लास्ट एक्शन डेट आप देख सकते हैं 14 मार्च है और इसकी जो इसके बाद जो नेक्स्ट हेयरिंग है उसको एडजर्न किया गया है और 14 मार्च से इसको 23 मार्च किया गया है। तो 23 मार्च को इसको फाइनली सुनवाई आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जैसे कि इसके रिगार्डिंग बहुत ऐसे डेट को एडजर्न किया गया है, तो आप लोगों को इस डेट को फाइनली सुनवाई देखने को मिल सकते हैं। तो इसके रिगार्डिंग अभी यदि हम बात करें कॉज लिस्टेड सीरियल नंबर की, तो वो अपडेट नहीं किया गया है। तो जैसे पटना हाईकोर्ट की तरफ से ये अपडेट किए जाएंगे हम निश्चित ही आपको बताएंगे। तो आप लोग चैनल के साथ बने रहे। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे आपको btsc je के रिगार्डिंग सारे अपडेट मिलते रहते हैं। और यदि हम नियमावली की बात करें तो नियमावली में अभी एक ही चीज़ संशोधन किया गया 40% को लेकर कि बिहार के जो भी छात्र हैं जो बिहार से प्राइवेट या गवर्नमेंट कॉलेज से डिप्लोमा किए हुए हैं तो उनको 40% का आरक्षण मिलेगा। अगर अदर स्टेट से हैं तो आपको 40% में नहीं दिया जाएगा, उसके लिए अलग जो जनरल कैटेगरी में आप लोग आ जाइएगा। तो इसके लेकर सिर्फ अभी नियमावली बने हैं, जो कि आप लोगों की जो विधानसभा में भी इसको लेकर बहुत सत्र में बहुत चर्चाएं चली थी और इसके बाद इसके संशोधन के लेकर मीटिंग भी हुआ था। तो मीटिंग में भी यही कुछ आज सामने आए थे, जैसे कि ऑफिशियली नोटिस भी आए थे कि जैसे मंत्रिमंडल मंत्रिपरिषद में जो उसके निर्देश दिए जाएंगे उस पर उनकी कार्रवाई किया जाएगा। तो उसके रिगार्डिंग भी अभी आप लोगों के जो नया नियमावली बनेंगे बहाली प्रक्रिया को लेकर, वे अभी पूरे क्लियर नहीं हुए हैं कि किस तरीके से आप लोगों की बहाली की प्रक्रिया होंगे। तो उसके रिगार्डिंग भी जो अपडेट आएंगे हम निश्चित ही आपको बताएंगे। तो चलिए हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इसमें इतना ही। Thank you.